Five tips to get success in life. Number one, time management. Number two, avoid distractions.
Six things you should never tell people. Number one, don't tell people your plans. They will sabotage you.
So guys अभी जो आप लोगों ने वीडियो क्लिप देखी वो गाइस पूरी तरीके से एआई द्वारा जनरेटेड वीडियो है। यहाँ तक कि उसमें जो वॉइस है वो भी गाइस एआई द्वारा ही जनरेट की गई है और उस वीडियो में यहाँ पर ऐड की गई है। और दोस्तों बहुत सारे ऐसे क्रिएटर हैं जो कुछ इस प्रकार की एआई की मदद से वीडियो क्रिएट कर रहे हैं और यहाँ पर अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पर डाल रहे हैं और अपने सोशल मीडिया अकाउंट को एक अच्छा खासा ग्रो कर रहे हैं। यहाँ पर Instagram की अगर हम बात करें या फिर यूट्यूब की बात करें, हर एक सोशल मीडिया पर कुछ इस प्रकार की वीडियो बहुत ही ज़्यादा ट्रेंडिंग में चल रही है और इस प्रकार की वीडियो बहुत से क्रिएटर क्रिएट कर रहे हैं और इन वीडियो को क्रिएट करके अच्छे खासे फॉलोवर वगैरह भी वो इंक्रीज कर रहे हैं। और दोस्तों अगर आप भी कुछ इसी प्रकार की एआई द्वारा वीडियो क्रिएट करना चाहते हैं अपने मोबाइल से और बिल्कुल फ्री में, तो इस वीडियो को दोस्तों आप लोगों को कंप्लीट पूरा वॉच करना है। इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे आप लोगों को एआई द्वारा वीडियो क्रिएट करना है, वो भी फ्री और अपने स्मार्टफोन से। और अगर आप भी कुछ इसी प्रकार की एआई द्वारा वीडियो क्रिएट कर लेते हैं जिसमें गाइस आप लोगों को कोई यहाँ पर फेस दिखाने की जरूरत नहीं है या फिर उसमें वॉइस ऐड करने की जरूरत नहीं है और बहुत ही आसान तरीके से इस ai video को आप जनरेट कर सकते हैं सिर्फ और सिर्फ वेबसाइट की मदद से और बिल्कुल आसानी से उसको आप एडिट भी कर सकते हैं। और अगर आप भी कुछ इसी प्रकार की एआई द्वारा वीडियो जनरेट करना चाहते हैं तो इस वीडियो को दोस्तों आप लोगों को कंप्लीट पूरा वॉच करना है। चलिए गाइस आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बताते हैं कि कैसे आप लोगों को एआई द्वारा वीडियो तैयार करना है। उससे पहले गाइस मैं आप लोगों को यहाँ पर कुछ प्रूफ बताऊंगा, यहाँ पर कुछ Instagram के पेज बताऊंगा, कुछ यूट्यूब चैनल बताऊंगा, ताकि आप देख सके कि वहाँ पर कितने ज़्यादा फॉलोवर है और कितने ज़्यादा उन पर व्यूज़ भी आ रहे हैं। तो सिंपल सा यहाँ पर मैं अपने मोबाइल की स्क्रीन रिकॉर्डिंग साइड में ऑन कर लेता हूँ और यहाँ पर मैं अपने Instagram को ओपन करता हूँ। और यहाँ पर गाइस एक पेज है जो कि मैं यहाँ पर साइड में सर्च कर रहा हूँ, सक्सेस माइंड मंत्रा। ठीक है, कुछ प्रकार का यहाँ पर एक पेज है जिसको मैंने सर्च कर लिया है। अब जैसे ही मैंने सर्च करूँगा तो यहाँ पर आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। और यहाँ पर आप सबसे पहले तो उसके फॉलोवर देखो, छः सौ के से भी ज़्यादा इसके फॉलोवर हो चुके हैं। और वीडियो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ जो वीडियो है वो सिर्फ चौवालीस ही वीडियो है। इतनी कम वीडियो में यहाँ पर इतने ज़्यादा फॉलोवर इंक्रीज़ कर लिए हैं, वो भी Instagram पर। और आप यहाँ पर देख सकते हैं, भाई मैं रील्स वाले सेक्शन में जाता हूँ और यहाँ पर व्यूज़ देख सकते हैं। कुछ इस प्रकार से यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा व्यूज़ आ रहे हैं या मिलियंस में व्यूज़ हैं। यहाँ पर नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे उतना आप लोगों को व्यूज़ देखने को मिल जाएगा। जबकि इसका जो फॉलोवर हैं वो बहुत ही ज़्यादा है और वीडियोस है वो बहुत ही कम वीडियोस है और कुछ इस प्रकार की यहाँ पर एआई द्वारा जनरेटेड वीडियो अपलोड की जा रही है। यानी कि दोस्तों अगर आप भी कुछ इसी प्रकार की ai video जनरेट करके Instagram पर या फिर यूट्यूब पर अपलोड कर देते हैं तो कुछ प्रकार से आप भी अपने फॉलोवर इंक्रीज कर सकते हैं। और इसके अलावा बहुत सारे Instagram पर ऐसे पेज है जो कुछ इस प्रकार की ai video डाल रहे हैं और यहाँ पर अपने अच्छे खासे फॉलोवर भी इंक्रीज कर रहे हैं। आप इसी पेज को देख सकते हैं यहाँ पर सक्सेस माइंड मंत्रा वाले पेज को, और यहाँ पर आप लोगों को इतने ज़्यादा फॉलोवर देखने को मिल रहे हैं। कुछ दिनों में गाइस इसके वन मिलियन फॉलोवर भी हो सकते हैं। यहाँ पर क्योंकि अगर इसने 100 पोस्ट तक भी डाल दी तो यहाँ पर बिल्कुल आसानी से फॉलोवर इसके 1 मिलियन पहुँच जाएंगे। लेकिन आप यहाँ पर देखो कितनी कम पोस्ट में, यानी 44 पोस्ट में 680 के यहाँ पर फॉलोवर हो चुके हैं, ठीक है। इतने कम समय में, इतनी कम पोस्ट में यहाँ पर इतने ज़्यादा फॉलोवर हो चुके हैं, वो भी गाइस एआई द्वारा वीडियो जनरेट करके। इसके अलावा यहाँ पर मैं सिंपल सा यूट्यूब एप्लीकेशन को भी ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पर भी मैं सर्च वाले आइकन में जाता हूँ और यहाँ पर ai video में सर्च करता हूँ और यहाँ पर आप लोगों को भी बहुत सारे शॉर्ट्स देखने को मिल जाएंगे जहाँ पर कुछ इस प्रकार की वीडियो डाली जा रही है, ai video डाली जा रही है। और यहाँ पर आप इनके व्यूज़ देख सकते हैं, अच्छे खासे इन पर वीडियोस पर भी व्यूज़ आ रहे हैं। आप लोगों ने यहाँ पर Instagram देख लिया, यहाँ पर यूट्यूब चेक कर लिया और वीडियो भी देख ली किस प्रकार से यहाँ पर वीडियो क्रिएट की जा रही है। और आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे आप लोगों को बहुत ही आसान और बहुत ही सरल तरीके से कुछ इस प्रकार की जो वीडियो है वो क्रिएट करनी है। कुछ इस प्रकार की वीडियो क्रिएट करने के लिए आप लोगों को सबसे पहले क्या करना है, गूगल या फिर क्रोम ब्राउजर में चले जाना है। तो यहाँ पर मैंने साइड में अपने मोबाइल की स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर ली है। तो यहाँ पर मैं सिंपल सा गूगल ओपन कर लेता हूँ और जैसे मैं यहाँ पर गूगल ओपन करूँगा तो यहाँ पर आप लोगों को सर्च वाले आइकन में जाना है और यहाँ पर सर्च वाले आइकन में जाने के बाद आप लोगों को मोंक एआई इमेज सर्च करना है। ठीक है, आप लोगों को इमेज यहाँ पर सर्च करना है या फिर मेन एआई इमेज सर्च करना है। जैसे भी आप इमेज लेना चाहते हैं वो इमेज आप लोगों को सर्च करना है। और अगर आप कुछ इस प्रकार की मोंक वाली इमेज लेना चाहते हैं तो कुछ इस प्रकार से आप लोगों को मोंक एआई इमेज आप लोगों को सर्च करना है। और यहाँ से आप लोगों को जो भी इमेज पसंद आई वो इमेज आप लोगों को सिंपल से अपनी गैलरी में डाउनलोड कर लेना है। तो यहाँ से गाइस आप लोगों को पहला स्टेप ये रहेगा कि आप लोगों को एक इमेज डाउनलोड करनी है। कोई सी भी आप इमेज यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो, जो भी आप इमेज लगाना चाहते हैं वीडियो में वो इमेज आप लोगों को डाउनलोड कर लेनी है। सो गाइस यहाँ पर जो इमेज है वो डाउनलोड हो चुकी है। इमेज डाउनलोड होने के बाद हमें क्या करना है, ये जो कैरेक्टर है वो क्या बोलने वाला है वो हमें फाइंड करना है। यानी कि जो मोटिवेशनल स्पीच बोलने वाला है तो मोटिवेशनल स्पीच हमें फाइंड करना है। जैसा कि यहाँ पर मैं अभी साइड में एक वीडियो प्ले करता हूँ, तो इस वीडियो को आप पहले देखें।
Six things you should never tell people. Number one, don't tell people your plans. They will sabotage you. Number two, don't tell people your weakness. They will use them against you. Number three,
आप लोगों ने वीडियो तो यहाँ पर देख ली किस प्रकार से यहाँ पर उस वीडियो में बताए जा रहे हैं, यानी कि 5 रूल यहाँ पर बताए जा रहे हैं हर एक प्रकार के सक्सेस के 5 रूल या फिर यहाँ पर डेली हैबिट के 5 रूल, कॉन्फिडेंस लेवल के 5 रूल, यानी कि टॉप 5 रूल्स यहाँ पर बताए जा रहे हैं एआई के द्वारा। और आप लोगों को भी क्या करना है, सिंपल से गूगल पर जाना है और वहाँ पर आप लोगों को जो भी आप वीडियो में बताना चाहते हैं लाइक यहाँ पर सक्सेस 5 रूल, तो वो आप लोगों को सर्च कर देना है। और कुछ इसी प्रकार से आप लोगों को बहुत सारे नए नए टॉपिक फाइंड करने हैं और यहाँ पर टॉप 5 करके यहाँ पर गूगल पर आप लोगों को सर्च कर लेना है। फिर उसके बाद आप लोगों को उस जो टॉप 5 रूल है उसको कॉपी करके अपने नोटबुक में यानी मोबाइल की नोटबुक में सेव कर लेना है। अब गाइस अगर आप वीडियो को हिंदी में बनाना चाहते हैं तो आप लोग को क्या करना पड़ेगा, उस जो आपने कॉपी किया था उसको पूरा का पूरा हिंदी में कन्वर्ट करना पड़ेगा और यहाँ पर फिर से उसको नोटबुक में रखना पड़ेगा। या फिर अगर आप इंग्लिश में रखना चाहते हैं तो आप लोगों को सिंपल सा इंग्लिश में ही रख लेना है। आप लोगों को जो स्क्रिप्ट है वो अच्छे से तैयार करनी है, यानी कि जैसे आप स्क्रिप्ट तैयार करोगे तो वहाँ पर आप लोगों को क्या करना है, पूरा की पूरी जो स्पेलिंग है वो लिखनी है, जैसे नंबर वन, ठीक है, नंबर लगा के फिर वन लगाना है, फिर जो आपकी फर्स्ट लाइन है उसके बाद लास्ट में आप लोगों को डॉट लगाना है और बीच बीच में स्पेस भी देना है, ठीक है। जैसे एक लाइन पूरी हो गई उसके बाद आप लोगों को दो से तीन स्पेस देना है और उसके बाद दूसरी नंबर वाली लाइन आप लोगों को स्टार्ट करनी है। कुछ इस प्रकार से आप लोगों को स्क्रिप्ट तैयार करना है, तब जाकर वो कैरेक्टर एक अच्छे से यहाँ पर स्पीच कर पाएगा। और हमने इमेज डाउनलोड कर लिया और इमेज के बाद यहाँ पर स्क्रिप्ट भी हमने तैयार कर ली है। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, इस स्क्रिप्ट में जो एआई वॉइस है उसको यहाँ पर जनरेट करेंगे। उसके लिए हम सिंपल सा गूगल पर चलते हैं और यहाँ से मैं सीधा अपने मोबाइल की स्क्रीन को ओपन करता हूँ। सो गाइस, स्क्रिप्ट को वॉइस में कन्वर्ट करने के लिए सिंपल सा आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पर गूगल पर आ जाना है और यहाँ पर आप लोगों को सर्च करना है इलेवन लैब्स, ठीक है, ये आप लोगों को सर्च करना है। तो यहाँ पर मैंने सर्च कर दिया, स्पेलिंग आप देख सकते हैं। उसके बाद पहली वेबसाइट देखने को मिलेगी, सिंपल सा इस पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। अब जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर थोड़ा सा टाइम लगेगा और टाइम लेने के बाद यहाँ पर आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। अब आप लोगों को क्या करना है, जो स्क्रिप्ट आप लोग आप लोगों ने तैयार की थी उसको यहाँ पर आप लोगों को कॉपी कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने स्क्रिप्ट तैयार कर रखी है और स्क्रिप्ट आप देख सकते हैं कुछ इसी प्रकार से आप लोगों को स्क्रिप्ट तैयार करनी है। जैसा कि यहाँ पर हेडिंग मैंने डाल रखी है, उसके बाद यहाँ पर नंबर वन लिख रखा है, फिर उसके बाद यहाँ पर टाइम मैनेजमेंट के बाद यहाँ पर डॉट लगा रखा है, फिर उसके बाद यहाँ पर नंबर टू, फिर यहाँ पर दूसरा टास्क और यहाँ पर डॉट लगा रखा है। कुछ इस प्रकार से आप लोगों को जो स्क्रिप्ट है उसको यहाँ पर कुछ इस प्रकार से एडिट करना है। उसके बाद यहाँ पर हिंदी में आप लोग बनाना चाहते हैं तो स्क्रिप्ट है उसको यहाँ पर हिंदी में कन्वर्ट कर लेना है। उसके बाद हम क्या करेंगे, सिंपल से यहाँ पर इस इंग्लिश वाली स्क्रिप्ट को कॉपी कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने जो ये स्क्रिप्ट है ये कॉपी कर लिए। अब कॉपी करने के बाद सिंपल से हम वापस गूगल पर जाएंगे इस वेबसाइट पर और यहाँ पर आप लोगों को इस वाले ऑप्शन में आप लोगों को पेस्ट कर देना है। तो यहाँ पर मैंने पेस्ट कर दिया। अब यहाँ से आप लोगों को क्या करना है, अगर आप वॉइस इसकी चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप लोगों को ये ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, ये वाला ऑप्शन, ये एडम वाला ऑप्शन। सिंपल से आप लोगों को एडम वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ से आप जिस भी कैरेक्टर की में वॉइस ऐड करना चाहते हैं, जिस भी कैरेक्टर की वॉइस ऐड करना चाहते हैं, यहाँ से आप कैरेक्टर चुन सकते हैं। तो मैं सिंपल सा एडम वाले ऑप्शन पे ही रहने देता हूँ और यहाँ पर इस वॉइस को आप यहाँ से प्ले करके सुन सकते हैं, ठीक है। तो मैं इसको अभी नहीं सुन रहा क्योंकि मैंने ये वॉइस सुन रखी है। उसके बाद करना यहाँ पर आप लोगों को डाउनलोड वाला ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, ये डाउनलोड वाला। तो आप लोगों को सिंपल सा इस पर क्लिक करके डाउनलोड कर लेना है। तो ये मैंने जो है ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है, तो आप लोगों को इस पर क्लिक करके बिल्कुल आसानी से डाउनलोड कर लेना है। और डाउनलोड करने के बाद ये आपकी म्यूजिक फाइल है उसमें यहाँ पर चली जाएगी। जो स्क्रिप्ट है उसको मैंने सिंपल सा वॉइस में कन्वर्ट कर दिया है। अब वॉइस में कन्वर्ट करने के बाद जो हमारा कैरेक्टर है उसको हम रियलिस्टिक बनाएंगे और उसके द्वारा यहाँ पर जो हमारी वॉइस है उसको जनरेट करेंगे। तो उसको जनरेट करने के लिए सिंपल सा वापस से हम गूगल एप्लीकेशन को ओपन करते हैं। कैरेक्टर को रियलिस्टिक बनाने और उसमें वॉइस ऐड करने के लिए सिंपल सा आप लोगों को गूगल या फिर क्रोम ब्राउजर ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने ओपन कर लिया है और यहाँ पर आप लोगों को सर्च करना है स्टूडियो डी आई डी। तो यहाँ पर मैंने सर्च कर लिया है, ठीक है। आप लोगों को भी स्टूडियो डी आई डी सर्च करना है। उसके बाद आप लोगों को क्या करना है, ये पहली वेबसाइट देखने को मिल जाएगी, इस पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर मैंने इस पर क्लिक कर दिया। उसके बाद थ्री डॉट पर जाकर आप लोगों को डेस्कटॉप साइट इनेबल कर लेना है। तो यहाँ पर मेरा डेस्कटॉप साइट ऑलरेडी इनेबल है।
इसके बाद आप लोगों को थोड़ा सा इसमें जूम करना है। जूम करने के बाद नीचे आप लोगों को एक गेस्ट वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आप लोगों को गेस्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ से आप लोगों को लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद ये जो है वीडियो क्रिएट करेगा। इसके बाद आप लोगों को क्या करना है, ये प्लस वाला आइकन देखने को मिल रहा होगा क्रिएट वीडियो, इस पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर मैंने क्रिएट वीडियो पर क्लिक कर दिया। उसके बाद आप लोगों को प्लस वाला आइकन देखने को मिल जाएगा, तो प्लस वाले आइकन पर क्लिक करके जो इमेज आप लोगों ने डाउनलोड की थी उसको यहाँ पर ऐड कर लेना है। तो यहाँ पर मैं इस इमेज को ऐड कर लेता हूँ और डन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद जो इमेज है वो यहाँ पर प्रोसेसिंग होकर ऐड हो जाएगी। अगर ये इमेज आप ऐड नहीं करना चाहते तो यहाँ पर आप लोगों को करेक्टर भी देखने को मिल जाते हैं। अब यहाँ पर जो इमेज है वो ऐड हो चुकी है। इसके बाद आप लोगों को थोड़ा सा जूम करना है और जूम करने के बाद यहाँ पर आप लोगों को स्क्रिप्ट वाला ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। तो स्क्रिप्ट वाले ऑप्शन पे आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पर साइड में आप लोगों को एक अपलोड वाला ऑप्शन भी देखने को मिल रहा होगा। तो अपलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करके जो आपने वॉइस डाउनलोड की थी उसको यहाँ पर आप लोगों को ऐड कर देना है, ठीक है। यहाँ पर इस अपलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करूँगा और यहाँ पर ऑडियो का ऑप्शन आ जाएगा, इस अपलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब जैसे मैं अपलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दूंगा तो यहाँ पर आप लोगों को फाइल ओपन हो जाएगा। सिंपल सा फाइल को ओपन करके जो हमारी वॉइस है उसको हम यहाँ पर सिंपल सा ऐड कर लेंगे। सो गाइस यहाँ पर मैंने फाइल में जाकर सिंपल सा जो ऑडियो फाइल है उसको यहाँ पर ऐड कर दिया, ठीक है। यहाँ पर मैंने ऑडियो फाइल को ऐड कर दिया, यहाँ पर आप देख सकते हैं। उसके बाद आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पर ऑडियो फाइल ऐड हो चुकी है। ऑडियो फाइल ऐड होने के बाद यहाँ पर आप लोगों को एक ऑप्शन देखने को मिलेगा जनरेट वीडियो। ये ऊपर ऊपर आप लोगों को ऑप्शन देखने को मिल जाएगा जनरेट वीडियो, इस पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर मैंने जनरेट वीडियो पर क्लिक कर दिया है। इसके बाद आप लोगों को यहाँ पर जनरेट वाले ऑप्शन पर भी क्लिक करना है। तो यहाँ पर जनरेट वाले ऑप्शन पर मैं फिर से क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पर जो वीडियो है वो यहाँ पर जनरेट होना स्टार्ट हो जाएगी। कुछ प्रकार से वीडियो यहाँ पर जनरेट हो रही है। सो गाइस यहाँ पर जो वीडियो है वो जनरेट हो चुकी है। वीडियो जनरेट होने के बाद यहाँ पर आप लोगों को थ्री डॉट देखने को मिल रहा होगा। तो सिंपल सा आप लोगों को थ्री डॉट पर क्लिक करना है और यहाँ से डाउनलोड वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ से आप लोगों को वीडियो को डाउनलोड कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने डाउनलोड कर लिया और यहाँ पर जो वीडियो है वो यहाँ पर डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगी। तो यहाँ पर इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा और इसमें जो है ये डाउनलोड वाला ऑप्शन आ गया। तो यहाँ पर मैं फिर से इसमें जो वीडियो है वो डाउनलोड कर लेता हूँ और सिंपल सा इस वीडियो को आप लोगों को प्ले करके किस प्रकार की यहाँ पर वीडियो आई है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस प्रकार की जो वीडियो है वो जनरेट हो चुकी है। लेकिन गाइस इसमें आप लोगों को वाटरमार्क देखने को मिल रहा होगा। तो वाटरमार्क आप सिंपल से इसको क्रॉप करके भी हटा सकते हैं। सिंपल सा आप लोगों को वीडियो को क्रॉप करना है और बिल्कुल आसानी से आप लोगों को वाटरमार्क भी हटा लेना है। तो दोस्तों जो वीडियो है वो पूरी तरीके से जनरेट हो चुकी है, लेकिन गाइस इसमें हमें अभी सबटाइटल लगाना बहुत ही ज़रूरी है। यहाँ पर आप साइड में वीडियो देख रहे होंगे, इसमें जो बोलता है वो यहाँ पर नीचे लिखा हुआ आ जाता है, यानी सबटाइटल में। और सबटाइटल को दोस्तों आप ऑटोमेटिक भी लगा सकते हैं गूगल से एप्लीकेशन डाउनलोड करके।
लेकिन गाइस वहाँ पर जो ऑटोमेटिक लगता है वो अच्छे से नहीं लगता, इसलिए आप लोगों को क्या करना है, सिंपल सा किसी भी एडिटर ऐप में कर लेना है। तो यहाँ पर मैं सिंपल सा इनशॉट एप्लीकेशन को ओपन कर लेता हूँ और वीडियो में सबटाइटल लगाना भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ। वीडियो को एडिट करने के लिए सिंपल सा आप लोगों को इनशॉट एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है या फिर कोई सी भी एडिटर एप्लीकेशन को आप ओपन कर सकते हैं। और यहाँ पर आप लोगों को सिंपल सा वीडियो वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, प्लस वाले आइकन पर जाना है और जो वीडियो हमने डाउनलोड की तो उसको यहाँ पर हमें सिंपल सा ऐड कर लेना है। तो यहाँ पर हमने वीडियो ऐड कर लिए। इसके बाद आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पर आप लोगों को ये कैनवस वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है और यहाँ से जो रेशियो है वो नाइन रेशियो सोलह वो आप लोगों को यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। और यहाँ पर आप लोगों को इस वीडियो को क्या करना है, थोड़ा सा जूम करना है ताकि जो वाटर मार्क है वो ईजिली हट सके। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, वीडियो को जूम कर लेते हैं और जूम करने के बाद कुछ प्रकार की जो है वीडियो आ जाएगी। कुछ प्रकार से आप लोगों को वीडियो क्रिएट कर लेना है और यहाँ पर जो वाटर मार्क है वो हट जाएगा और जो इनशॉट का वाटर मार्क है वो भी बिल्कुल आसानी से हट जाएगा। सिंपल सा इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आप एड देख के इस वाटर मार्क को हटा सकते हैं। अब गाइज इसमें हम जो सबटाइटल ऐड करेंगे और सबटाइटल ऐड करने के लिए आप लोगों को क्या करना है, जो ये कैरेक्टर बोल रहा है उसी के अनुसार आप लोगों को सबटाइटल ऐड करना है। आप लोगों को क्या करना है, सिंपल सा टेक्स्ट वाले ऑप्शन पे जाना है और जो पहला टाइटल है यानी कि पहला जो टेक्स्ट है उसको आप लोगों को कॉपी कर लेना है सिंपल सा नोटबुक में जाके। तो यहाँ पर मैं इस पहले टेक्स्ट को कॉपी कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैं इस पहले टेक्स्ट को कॉपी कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आप लोगों को कुछ इसी प्रकार से पहले टेक्स्ट को कॉपी करना है और यहाँ पर आप लोगों को सिंपल सा पेस्ट कर देना है। यहाँ पर मैंने पेस्ट कर दिया और यहाँ से आप बिल्कुल आसानी से फ़ॉन्ट वगैरह चेंज कर सकते हैं, इसके साइज वगैरह कलर वगैरह इसमें चेंज कर सकते हैं। फ़ॉन्ट वगैरह कलर वगैरह चेंज करना चाहते हैं तो सिंपल सा एडिट वाले ऑप्शन पर जाना है और यहाँ से आप फ़ॉन्ट भी इसमें चेंज कर सकते हैं या फिर इसमें कलर चेंज करना चाहते हैं तो कलर वगैरह भी बिल्कुल आसानी से चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम इस टेक्स्ट को, इस वाले फ़ॉन्ट को भी ऐड कर देते हैं और यहाँ पर कलर हम वाइट ही रहने देते हैं। अब मान लीजिए यहाँ पर जो भी ये कैरेक्टर बोल रहा है उसके अनुसार आप लोगों को ये टेक्स्ट ही रहने देना है। तो यहाँ पर यहाँ तक ये जो कैरेक्टर बोल रहा है तो यहाँ पर यहाँ तक हम इसको रहने देंगे और इसको यहाँ पर इतना कर लेंगे। उसके बाद जो ये कैरेक्टर नेक्स्ट स्पीच बोल रहा है उसको हम यहाँ पर ऐड करेंगे। जैसे मान लीजिए यहाँ पर अब नेक्स्ट बोल रहा है तो सिंपल सा वापस हम क्या करेंगे, फर्स्ट वाले ऑप्शन पे जाएंगे और यहाँ पर इसको कॉपी कर लेंगे। टेक्स्ट को कॉपी करने के बाद सिंपल सा एक और टेक्स्ट पर जाएंगे और यहाँ पर इस टेक्स्ट को ऐड कर देंगे। तो कुछ प्रकार से दोस्तों आप लोगों को सबटाइटल भी ऐड कर देना है और अगर आप इनमें एनिमेशन डालना चाहते हैं तो यहाँ पर सिंपल सा एनिमेशन भी आप डाल सकते हैं। एडिट वाले ऑप्शन पे जाके, एनिमेशन वाले ऑप्शन पे जाके कुछ प्रकार के एनिमेशन भी आप डाल सकते हैं। और गाइस अभी मैं इसमें सबटाइटल नहीं लगाऊंगा, आप कुछ, आपको कुछ इसी प्रकार से सबटाइटल लगाना है क्योंकि गाइस अभी मैं इस वीडियो को सुन नहीं सकता इसमें, इसलिए मैं इसमें अभी सबटाइटल नहीं लगाने वाला। आप लोगों को कुछ इसी प्रकार से इसमें सबटाइटल लगाना है। और सिंपल सा आप लोगों को क्या करना है, राइट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पर सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इसको सेव कर लेना है। सो गाइस कुछ इस प्रकार से आप लोगों को एआई द्वारा वीडियो जनरेट कर लेना है। उसके बाद आप लोगों को सिंपल सा एडिटर ऐप में जाके सबटाइटल ऐड कर देना है। यहाँ पर गाइस मैंने आप लोगों को अच्छे से सबटाइटल ऐड करना नहीं बताया क्योंकि जो मेरा माइक है वो कनेक्ट है और जो वॉइस है वो मैं नहीं सुन पा रहा, तो मैं सबटाइटल उसमें कैसे ऐड करूँगा। आप लोगों को दोस्तों सबटाइटल उसमें अच्छे से ऐड करके सिंपल सा वीडियो को एक्सपोर्ट कर लेना है और जहाँ पर भी आप डालना चाहते हैं, जिस प्लेटफॉर्म पर भी आप डालना चाहते हैं वहाँ पर आप डाल सकते हो और आप लोगों को बहुत ही अच्छे खासे व्यूज़ भी देखने को मिल जाएंगे, क्योंकि ये वीडियो ये बहुत ही ज़्यादा ट्रेंडिंग में चल रही है। तो I hope दोस्तों आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर करना है और अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है वीडियो बनाने में या फिर डाउनलोड करने में कुछ भी यहाँ पर दिक्कत आती है, आप लोगों को कमेंट कर देना है, मैं आप लोगों की प्रॉब्लम का भी यहाँ पर आंसर कर दूंगा। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल पर नए आ रहे हो तो चैनल को जरूर SUBSCRIBE करें।